दे रहा होगा 305 रुपिया MRP लिखी हुई है और ये आजमगर की मंडी से मुझे मिला है मातराथ रुपे का कितना परसेंट कमिशन आप खा रहे हो ये ऐसा क्यों है इस पे भी चर्चा होती है ये देखे आई भी सेट है जिसके माध्यम से गुलकोज बलट वैगर चर्था है सरीर में इसे कहते हैं आई भी से इस पे जो MRP लिखी हुई है वह एक सोंठांबे और यहां आप देख सकते हैं एक सोंठांबी रुपे कि ये आई भी सेट मुझे पड़ी है मातर बार रुपे की फिश्टर वीगो सेट लगाने के बाद जो उस पर टेप लगाया जाता है यह मुझे पड़ी है शसे साथ रुपे की और इसके MRP एक खतर रुपया पचास पईसा यहां भी आप देख सकते हैं मैं इसलिए आपके बीच आया हूँ इसी प्रकार से बहुत सारे हजारों दो तीन हजार दवाएं ऐसी हैं जो सो रुपे की दवा है तीन हजार की बिक्त प्रियर डेर सो रुपे का आता है जिसका प्रिंट रेट है चोसो नब्य रुपिया बुखार में जो पहरा सीटा माल की जो बोतल आती छोटी सी वह पचास रुपे की आती है और उसकी MRP यहां आप देखें MRP 522 रुपिया है कमर की बेल्ट जो सो रुपे की आती है उसे प 500 से लेके 1500 रुपिया तक अलग अलग ब्राइटी है 500 से 15 तक लेकिन आपको 5000 से 20 रुपिया 25 रुपिया चार्ज किया जाता है आपके दिमाग में आ रहा होगा कि अरे भाई डॉक्टर लगा रहे हैं तो देखिए डॉक्टर जब आप अस्पताल में भरती होते हैं तो प्रकार से बहुत सारी दवाई है 100 रुपे की दवा एक दवा मैं देखा ला नहीं पाया उसको 100 रुपे की दवा उसकी मारपी 2000 रुपिया लिखी हुई थी हजारों दवाईया हैं आपके साथ आपको लूटने का काम कर रहा है मुद्दा यह नहीं है कि इस पर 305 का प्रिंट छपा हुआ है मुद्दा यह है कि इसे छपने किस ने दिया जिसे हमने चुनकर भेजा क्या हो दलाली खा रहा है कमिशन खा रहा है आठ उपे किची 305 उपे का प्रिंट छपने क्यों दे रहा है यह चोरी से थोड़ों न भीक रही है खुले आम भीक रही है तो यह जिम्मेदारी सरकार की है इसलिए मैं का रहा हूँ कि आईए और यह मुद्दा किसी सपा भाजपा कांगरेस किसी नेता का थोड़ों न है यह भारत के 140 करोर जंता से जुड़ा हुआ मुद्दा है आपको आगे आना होगा और आगे आने के लिए आपको इस वीडियो को अधिक से अधिक सेयर करवान होगा अधिक से अधिक लोगों को बताना होगा इसलिए नहीं कि मेरा यह परचार हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं है इस मुहीम को जब यह वीडियो सेयर होंगे सोसल मीडिया एक ऐसा प्लेट फार्म है जिससे सरकारें हील जाती है आज मैं इस सीच को लेकर आया हूँ यह जनता से जुला हुआ मुद्दा है जब आप मेरी इस बात को जनता की आवाज को अपने इलेक्टानिस गजट्स के माध्यम से आगे बढ़ाने का काम करेंगे निश्टी तुरूप से सरकारें डरेंगी और मैं तो कहता हूँ सरकारों को जनता से डरना चाहिए जनता को सरकारों से नहीं डरना चाहिए तब मैं आपके बीच कहने आया हूँ कि आईए मेरे इस मुहिम को आगे बढ़ाएं कि बात 305 रुपय की नहीं है बात उस गरीब की है उस रिक्सा चालक की है जो दिन भर में साड़े 400 से लेके 500 तक की मजदूरी पाता है अगर उसकी तबियत खराब हुई हो बेहोस हो गया उसके घर वाले किसी उसको अस्पताल लेकर जाते हैं तो 305 रुपया वो अस्पताल के वाल बीगो का चार्ज कर लेगा फिक्ष्टर का 71 रुपया चार्ज कर लेगा और आई दिन की दिहारी उसकी केवली स्पीन आइटम से चलीगे आगे की दवा कहां से आएगी तब उसका बाप खेद बेचेगा उसकी बीबी गाहना बेचेगी इस तरह का लूट खसो और मैं तो कहता हूँ सरम करो ऐसा करने वाले लोगों आठ रुपय की 305 की बेचते हो आज कुछ तो सरम करो कुछ तो सोचो स्वास्त सिख्षा सेवा का छेत्र है लेकिन आपने इसे लूट का अड़ा बना दिया है सरकारों के मीली भगत स्यासा हो रहा है तो मेरा निवेदन है आप लोगों से किस वीडियो को अधिक से अधिक सेयर करें ताकि